नमश्कार एक बार फिर आपका स्वागत है मेरा गाउ मेरा देश है के यूपी अडिशन है ये वो वक्त है जब आपकी और मेरी घड़ी में दो बज़ गया हम इस वक्त चर्चा करते हैं उत्तर प्रदेश की हर एक विधान सवा के और अब चूकी प्रचार भी और प्रसार भ तो डिजिटल माध्यम का उप्योग करते हुए हम आपको ये बताएंगे कि विधान सवाओं में आखिर क्या कुछ चल रहा है दो हजार सत्रा में किये गए दावे वादे क्या जमीनी स्तर पर सच साबित हुए या फिर वो सिर्फ एक जुमला बनकर सियासी गमलों में अपन कुछ समेटे हुए है जो उत्रप्रदेश चुनावों के पहले चरण में ही सियासत का भरण पोशन करेगी दस फरवरी मेरट पश्यमी उत्रप्रदेश किसाना दोलन ये वो कीवर्ड है जो आज कल हर राजनितिक पंडित अपने अपने हिसाब से अपने अपने लिहाज से इनका आखलन कर रहा है जानने और समझने की कोशिश कर रहा है कि आखिर कौन सा नेता गरदिश में है कौन सी पार्टी का तारा चमक रहा है और कौन सी पार्टी का सितारा अंधकार की वादियों में गुम होता जा रहा है इसको जानेंगे समझेंगे आज हम मेरट से हैं मेरट की किठोर विधान सभा यह वो विधान सभा है कि जिसने सपा को एक नहीं दो नहीं दर असल तीन बार हैट्रिक मरवाई तीन बार यहाँ पर शाहिद मंजूर सहाब विधायक रहे मसला 2002 में रहे 2007 में रहे और 2012 में रहे खुद की सरकार में भी रहे और बसपा की सरकार में भी विधायक बने लेकिन 2017 में वीजेपी की प्रचंड लहर के सामने वो ठहर नहीं सके निस्ता नाबूत हो गया उनका किला और किले को डहाने का काम किया सत्वीर त्यागी ने कौन है ये सत्वीर तयागी सत्वीर तयागी है कि ठोर विधान सभा से लेकर समूच मेरट में हिंदू के नेता हिंदू के बड़े नेता के तोर पर इनकी पहचान है इसके साथ ही साथ किसान आंदोलन को शुरू से लेकर आखरी वक्त तक बिलकुल सो फीस दी और इस स्यासी आंदोलन के लिए उंके पास कोई जगा नहीं है, कोई तर्क नहीं है, कोई कॉमेंट नहीं है, कोई बयान नहीं है तो किसान आंदोलन को पूरी तरह से डिस्मिस किया किसान आंदोलन को कभी किसानों का आंदोलन तो माना ही नहीं बलकि उन्हें माना क्या माना उन्हें सियासी आंदोलन तो शाहिद मंजूर सहाब इनकी ज़रा बात कर लेते हैं हिंदू हुए मुसल्मान हुए सब के बीच شाहिद منजूर बड़े आम हुए ये किठोर में बड़ी प्रचलित तुछ पंक्तियां है किठोर में शाहिद منजूर साहब का जो दब-दबा है वो हिंदूओं के बीच भी है और मुसलमानों के बीच भी है लेकिन सत्वीर त्यागी साहब खुला परचम हिंदूों के नेता और किसान आंदोलन को जो की पस्चिमिउत्त प्रदेश में काफी प्रभावशील था उसको पूरी तरह से शुरुआत से ही डिस्मिस करते रहे शुरुआत से ही इस किसान आंदोलन को दरअसल एक सियासी आंदोलन बताते रहे तो ऐसे में किठोर विधान सभा मेरट के अंतरगत आती है किठोर विधान सभा में अगर हम 2017 से पहले का जिक्र करें तो पूरे 2002 के बाद से वहाँ पर समाजवादी पार्टी का जो लाउट स्पीकर था वो पूरे जोश में था समाजवादी पार्टी ही समाजवादी पार्टी नजर आती थी मुलाइम सिंग यादव के नितरत तुम्हें जब 2012 में समाजवादी पार्टी ने किला फतेह किया और उसके बाद कमान सौब दी अक्रेश यादव के आहां तुम्हें कि नित्रत्व में बंपर वोट पड़े समाजवादी पार्टी को और नित्रत्व इलेक्शन कैम्पेनिंग की मुलायम सिंगादव ने और बाद पे सारा दारो मदार सभाला अखिलेश यादव ने और मुख्यमंत्री भी बने उनके राज में शाहिद मंजूर साहब का चलबा कायन था 2017 में दरसल फेर बदल हुआ और ये फेर बदल बड़ा फेर बदल था जहां पर शाहिद मंजूर साहब को विदाईकी से हटना पड़ा और सत्तिवीर त्यागी साहब विदायत बने ऐसे में हमारे साथ मनवर चौहान मेरट की सियासत को बड़ी करीब से समझते है और मेरट की सियासत में ही उठना बैटना है मनवर चौहान साहब आपका बहुत-बहुत स्वागत है समूचे मेरट की बात करेंगे लेकिन शुरुआत किठोर से करेंगे किठोर विदानसभा शाहिद मंजूर 2002-2007-2012 तीन दफा हैट्रिक विदायकी की इसके बाद 2017 में सत्वीर त्यागी साहब आते हैं 2017 के बाद अब 2022 के मुहाने पे हम लोग खड़े हैं क्या लगता है सत्वीर साहब कुछ कमाल कर पाएंगे कावेंद्र अगर किठोर विदानसभा सीट की अगर बात की जाए तो इस वक्त मैं किठोर विदानसभा शेत्र के ग्राम ज्यानपूर में हूँ और यह वो गाओ है एक चोटा सा गाओ है 2400 वोट होती है लेकिन इस गाओ में भी शाहिद मंजूर जोकि पूर कैविने बंतरी है उनका इस परकार आना जाना है बच्चा बच्चा उनको जानता है और वो बच्चे बच्चे को जानते है इसी परकार पूरी क्छोर जानता सीट में उनके लोग परिचित हैं और लोग उनको जानते हैं वो लोगों को जानते हैं लेकिन जब नरेंदर मोदी की लहर 2017 में आई तो उनके जान पहचान भी फीकी पड़ गई लोगों ने ना केवल शाहिड मंजूर से मूं मोड़ा बलकि सत्विर्त्यागी जो कि एक गुम लड़े कुछ हासिल नहीं हुआ लेकिन जिस तरीके से मोदी लहर आई तो उनको इस जीत से नवाजा गया किठो विदानसबाद शेत्र ने उनको जिताया लेकिन अब ग्राउंड जीरो पर बात की जाए वर्तमान की बोर में शाहिड मंजूर उनके पिता विदायक रहे कॉ तो शाहिद मंजूर आगे बार आई है तीन बार विदायक रहे लेकिन 2017 के चुना वहर गई फिलाल किठो विदानसबाद शेत्र के बात की जाए तो यहां कांटे की टक्कर मानी जा रही है शाहिड मंजूर अपने जोरो शोरो से कैम्पिन करते हैं यह जल जाही रहे पूर क खाइषपा के दो वर्कमान विदायक है है कर दो दो değil है कुछ हिलाकों में काम नहीं कराये जिस तरीके से जाती आधारी आधारीक राजिनिती उसको लेकर के भी लोगों को इनके विदायक होने का खास फाइदा नहीं मिला जूए कर दो करने हैं देखने को नहीं पड़ता है झाह करने लिएक गाविन मिला थे लेकिन अगर ग्राउन्स विरो पर उनकी पर्फुमेंस की बात की जाए तो शायद लोग उनको नकार दे देखना यह होगा इस बार कावेंदर के नरेंदर मोदी के जो लहर पूर में देखी गई थी 2014 हो 2017 हो या 2019 हो वो इस बार लहर देखने को मिलेगी या नहीं मिलेगी क्यो सब्सक्राइब के बारकरते हैं उनके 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 जो साथ लने वाले लोग्त है जाठ भी है इसे सीट नहीं है कि जो जेडेगे साथ लवान जाता है कियो पर कर दो कर में नेता अबाब मुनकाद रहते हैं जो पूरे यूपी में टिकेट बाटने का काम करते हैं मायोती के खास माने जाते हैं राइट हैं नसमुदिन सिद्धिके के जाने के बाद उन पर काफी जिम्यदारी आई हैं अलकि वह बात अलग है कि किठो विदानताबास से बस्पा अपन पूर में लग रहे हैं तो ऐसे में बस्पा कहीं न कहीं इन इलागों में जरा सा नजर आती है और इस वक्त लोगदल सपा प्लस भाजपा इनकी टक्कर मानी जा रही है तो शाहिद मंजूर का जो नाम है वो अपने अपने बड़ा नाम है और जाहिल तोर पर उनका टिकेट यहां से निश्चित तोर पर जो जड़बंदन है वो परेगा लेकिन अभी एक चीज है मनवर जी वो थोड़ी सी सोचने वाली है कि रालोध जो है किसाना अंदूरन के बाद एकदम से शक्ति आई है रालोध के अदर अब ऐसे में शक्ति आने के बाद यहां से एक और नाम क्या करना है उनको देखे मतलूब गोड के बारे में आपको मैं बताओं मतलूब गोड इससे पहले लोगदल में एक कारेकरता हुए करते थे और शाहिद मंजूर के सामने उने ने खुद चुना ला रहा था चोदरी साब के समय में जो 2017 का चुना हुआ है उसमें मतलूब ग कर रहे हैं मिजट के जिला देख्ष उनको बनाया हुआ है तो हो तक का मतलूब गोड को इस बार लोगदल दरकिनार कर दे और शाहिद मंजूर को दरकिनार करना समाजाजी पार्टी और लोगदल के बसकी बात नहीं है क्योंकि प्री फंड में कह सकते सीट उनको मिल सकती है अगर भाजपा का यहाँ पर दबदबा कम रहा तो निस्य तोर पर शाहिद मंजूर सीट को अराम से निकाल लेंगे यह सभी जानते हैं उनकी छबी है और ऐसी छबी है मुस्लिम हिंदू का कोई नाम नहीं लेते हैं और सभी लोग उनके साफ कलते हैं उनके कासले में देख लेकिन पूर में जिस तरीके कि इन दोनों में कह सकते हैं कैट वह विल्ली की आपस में लाई चल रही थी उसको भुला करके यह जिताने का काम करेंगे अभी यह देखना होगा क्योंकि मत्लूब गोड के समर्थक है किसरे कि चलती हैं पूरी तोई के से एंटी शाहिद मन्जूर है मत्लूब गोड का जो खान्दान है कि विदानतवार काफी बड़ा खान्दान है मेंपावर है तो उनके सामने किसी की चलती नहीं है भले है कैबिनेट मंदरी शाहिद मन्जूर रहे हो पहले भी देखा गया है कि लोग दल हो सकता है शायद मंजूर को नच रड़े और शाहिद मंजूर प्रकास के जह तर हो टयारी करने दे पिछले पास साल कर रहे हैं अपने किछ सीट को चोड़ करके कहीं नहीं देखे गए हैं कहीं नहीं जाते हैं केवल पिछो विदानसबा शेत्र में ही पिछले पास साल उसे काम कर रहे हैं उससे पहले भी काम करते रहे जो कि विदायक थे तो ऐसे में माना वे भी जा रहा है किसी भी कॉंटर वर्ती में ना पढ़कर शायद मंजूर ने यहां पर अपनी जो जमीन है उसको मजबूत किया है और इस किले को लांगने के लिए वार्ती दिनका पार्टी हो तो उसको काफी मैनित करनी पड़ेगी हलाकि इस बार चुनाओ भी खोड़ा अटपटा लग रहा है क्योंकि यहां पर सीधे सीधे अब शोशल केंपेणिंग होग जाएंगे और उसके साथ ही में बाती चीजों पर भी बात करेंगे आपके आसपास कोई होगा तो उससे भी आप जानने की कोशिश करेगा लेकिर उससे पहले आप किठोर से थोड़ा सा बाहर निकलते हैं दक्षड विधानसभा की बात करूं शहर सीट की बात करूं सिवाल खास की बात करूं वह कौन सी विधानसभा है जहां आपको लड़ा है कि लड़ाई इस बार बड़ी दिल्चस्प होने वाली है और परिणाम जो सोचते हैं जो हम लोग गड़ित लगाते हैं जो राजवितिक पंडित गड़ित लगाते उससे परे आ सकते हैं मतलब कौन सी आपको लगड़ा है जिए तीन विधानसभाओ के आपने नाम लिए दक्षिर, शहर, सिवालखार शहर सीख करूं तो यहां पर मुस्मिमों की जो आबादी है परसंटेट के अगर बाद की जाए तो यहां पर 17 परसंट मुस्मिम वोटर है तो इसे में भागता कि समाज़ोधि पार्टी पूर में यहां रहे तो इसको है यहां पर और परतियासी खड़ा कर दे कि उसके नुक्सान हो जाए तो दक्षियों बीदानसभा फिडे है काफी पिछ्डी सीथ मानी जाती है बले यहां पर फाढर नेतास सोमिन लितोवर भाज़बा कर नेता रहे ह प्रोफेसर है पड़े लिखे है पीएजडी उन्होंने की है खुद सिक्षन संसान चलाते हैं लेकिन दक्षण जानतबाश शेत्र काफी बड़ा है परतापुर से लेकर के शांसिनगर तक लगता है तो इस इलाके में अगर मैं बात करूं शामनगर और समर गार्डन और बहु समय नहीं आता है नर्क के जिन्दगी जीने के लिए जो दक्षिल विजानतबाश सीथ के जोग है वो मजबूर है हलाकि सीथ पर समाजदी पार्टी का कोई बड़ा नीता आया तो कह सकते हैं बड़ा नाम सामने भी नहीं आया है बहुत कमेंसे लोग तैयारिया कर रहे हैं इस पर कोन आएगा ये देखना होगा लेकिन दक्षिल विजानतबाश सीथ पर इस सीथ पर जो पूर मंत्री रहे हैं बस्पा में हाजी याकूब चक्षित नाम है उनके बेटे पिछले काफे समय तैयारी कर रहे थे लेकिन इस बार उनके टिकेट को समाजदी पार्टी ने चेहरे दी है और लोगदल में जाने की कोशिश कर रहे हैं दर कि ये बात है वो चाहते हैं लोगदल से उनके टिकेट को निकाल ले क्योंकि बड़ा नाम है और काफी पैसा भी उलग करते हैं सब जानते हैं तो यह सीथ का समय कर दिकार है अलकि भासिंदा पार्टी इस पर तो यह नहीं का जा सकता क्योंकि सो शिटिंग मेले के टिकेट कटने है वासंता पार्टी में वहार तका आज मिटिंग होनी थी उसमें कुछ निकल कर आए अब बात कर लेके सिवाल खास और चले के मनगर जी सिवाल खास पर चलेंगे लिए उससे पहले जैसे कि आपने तक घर है सड़कों पर तक अपने घर खीच रखें यह काफी देखा गया दक्षण विधान सवागा और कहा जाता है कि विदायक जी इन चीजों से बच्चते हैं काफी अतिक्रमड है का विंदर मैं आपको बताओं कही साल पहले एक विबादु खबरे एक चलने लगी थी स अवाज स्विकास परिशद एक घर से अधिक किसी को घर नहीं दे सकता है लेकिन उन पर आरोप लगे कि घर अलोट किये है अब समझ लीजिए अगर इस तरह की का आरोप सेटिंग अमेले पर लग रहे है तो आम जनता ने क्या क्या होगा यह पूरा जो शाष्टी ने बसा ह अवाज स्विकास परिशद का है तो यहां पर किया क्या है लोगों ने एक, दो, तीन, चार मकान अलोट किया है बहुत सस्थे में कोडियों के दाम में और आज वहां के दाम अगर आप सुनेंगे चोप जाएंगे वहां पर मिट्रों की बात की जाए 60-70,000 रुबे मिट्र जगा मिलती है, इतना मेहगा है लेकिन बावजुद इसके लोगों ने घेर रखी है, कोई कहने वाला नहीं है, पुलिस की यहां पर ज्यादा कॉंबिंग भी नहीं होती है, इसके अगर विदायक की बात की जाए तो विदायक ने इस इलाके में कभी गोंकर यह नहीं देख लेकिन यहां पर आरोप ही लगते है कि वर्तमान विदायक ने जो बहुत संक्यक है, उनकी जो कालोणी है, इनको डवलप कराया है, लेकिन अर्च संक्यक की कालोणी में सटी है, तो यह सख भी साफ नजर आता है, इस तरह के आरोप लगे थे, क्योंकि हो तकता है, बार्ट् में सवमेंदर तोमर, उनका टिकेट बचेगा या नहीं बचेगा, यह भातंतर पार्टी के संगठन के ऊपर है, जो बीज़े पी संगठन है, और अगर इसके बावा हम अलग बात कर ले, सिवाल खास की मैंने कहा था, उसमान आरा एक बशूर हो रहा है, सिवाल खास कले कि यहाँ पर तीन मुस्लिम चेहरे, मैं आपको नाम बता दूँ, लोगदल से नदीम चोहान, वसीम राजा, और इसके रावा समाज़दी पार्टी से पूर MLA गुलाम मुहमद, तीम बड़े नाम यहाँ पर है मुस्लिम, इसके रावा यहाँ पर सुली लोटा लोगदल, रा पर कड़ गया है, और लगतार फेस्बुक के माध्यम से बड़ेताओं को गर रहा रहा है, और तमाम बाते बता रहा है कि वह लगनों से पदियात्रा करेगा, और एक बार आउर नाम बता दीजिगा, क्या नाम बताया, अमिजानी अगर मैं आमिजानी की बात करूं, पज़ पर लगा है, तो इसलिए कह सकते हैं, तो इसलिए कह सकते हैं, जो सिवाल खास गले की फास इसलिए माना जा रहा है, पिछले काफी समय से सुरील लोटा जो की विदानतबा के नेता है, राजकुबर सागवान जो की बड़ नेता है, और काफी समय से चोदिध चॉनल सिंग के काईन से जोड़े बताया गया है, इसके लावा सुटिंग MLA है, जो प्रोफेसर भी रहे है, गुलाम मुहमन, और नदीम चोहान जो की बसवा से पूर में लड़े थे, वो नदीम चोहान वोई नाम है, जो दस्की मुदिन सिद्धिकनी आरोप लगा आठा के नदीम चोहान पर जो करो रुपे महारती के रुके है, वो आने है, इस तरह पर जो करना है, तो देखना होगा तो देखना होगा तो दूसरे लोग मुखालपत बर उतरा है, और सीट को घवा दे, चूंको पूर में यही देखा गया था, गुलाम मुहमन, और नदीम चोहान, अपार बसपासर लोग लड़े थे, और यहां सार जितेंदर सख्वा जो क अपर बना पुराना नाम है, और काफी इत्यासिक नाम है, आपको बना दू, लेकिन इस विदान सभा का एक इत्यास रहा है कावंदर, कि जिस पार्टी का विदायक जीता है, उसकी सरकार मनती है, ऐसा पूर में देखा गया है, लगातार ऐसा देखा जा रहा है, तो इस के लिए किसी का भी डेलेशन नहीं हुआ है, यहां पर दिनेश खटीक है, जो की विदायक है, लेकिन उनको वर्तमान में मंत्री बनाया गया है, वो सकता उनका टिक्ट यहां पर काट गया जाया है, लेकिन यह कहना अभी जल्दबाजी होगा, लेकिन इस सीट को लेकर के समाजदी पार्टी का है, और योगेश वर्मा आपको याद होगा, योगेश ओड़न समाज पार्टी में पलाधा होगा करता है, चो बीक पचेस गनर लेके चला करके थे, विडिक फार्तमान में Babi 25 फेनर के चला करते हैं, लेकिन इस बार ना पर क्रोगाम में इहां बहत औ कि अगर पैनिक नहीं पैलता कैसे मैंज होता है क्योंकि आपर बात कर ली जाए कावेंदर वहां जिस्तों में टिकेट दिया जाता है पूरा संगठन उसको लडाने में जूट जाता है लेकिन अब सपा और लोगदल के दर बात कर ली जाए तो यहां किस तरीके से लोगों में एक दूसरे को लेकर रिशा है यह जंजाविड है जो क्योंकि आपने जो अपने हर विधान सभा को जो डिफाइन किया इससे जनता को जरूर फाइदा मिला होगा इतनी खूबसूरती के साथ आपने जो एक एक विधान सभा का जो परते खोल कर रख दी जो सीक्रेट से उन् हर बड़ा चहरा क्या कुछ समेटे है अपने अंदर आपने जिस तरह के उसको बाहर लाकर रख दिया जितने बड़े नाम थे उनका क्या माहौल चल रहा है क्या समीकरण चल रहा है इसको जिस तरीके से आपने बाहर कर दिया बड़ी खूबसूरती क्योंकि डिजिटल माध पी हुई बात है जो सिपा हुआ सच है जो हाल है जो सच है वो आप तक लाते रहें क्योंकि ये हमारी जिम्मेदारी बनती है और ऐसे माहौल में तो हमारी जिम्मेदारी दूरी हो जाती है और हम अपनी जिम्मेदारी को निभाना जानते हैं कल एक बार फिर आपसे मुलाकात ह तब तक के लिए शुक्रिया